तो देमिया जमना जी के उस पार से उस पार से रोज ब्रंदावन में दूद नहीं बेचने आती अगर से बासी दाल रोटी लेकर आती लोटते समय जमना जी किनारे वहीं बैट करो दाल रोटी खाती अपने अपने घर चली जाते हैं इन दोनों देवियों का नाम था चंपा और चमेली चंपा चमेली एक का दूसरी का नाम चंचला चंपा और चंचला रोज की तरह दही दूद बेच कर लोट रही थी रहती थी भगवां के भाव में दधी को नाम मिसर गई प्वाला हरी लो हरी लो गोले कि जाम मनुहर कर द il से हैं कि और जाम मनुहर को इस फिर से हैं कि यहंड को अ भृत्स कि फिशार मतनल को इस खो कजिसार दो थी यह कर चर्चा करने लंगों इस फिर आसल्स मतनुच्र चुम्पा ने चंचला से कहा भगवान होते हैं तुमने देखे हैं अब जरा ध्यान से सुनना भगवान की चर्चा तो हम लोगों में भी होती है क्या भाई होती है हम लोग कितने कितने तरह की बात करते हैं वो ऐसा है वो ब्यापत है वो तो निराकार है वो तो सब के भीता है सब नुसाकार है हमें इतनी इतनी बड़ी बड़ी किताबें याद हैं भगवान के बारे में जाने कितने तरह की हम जर्चा करते हैं लेकिन बिना पढ़ी लिखी दो देवियों की बात सुना चंचरा बुली भगवान तो होते हैं तब तुमने देखे नहीं कहां होते हैं का साधूं की जोली में होते हैं कि साधु लोग सबीरे इसनान करके इनकी आर्थी करते हैं वही तो भगवान होते को और थोड़े होते हैं कितना सरल विश्वास चंचला के आँखों में आसू चंपा के भी आँखों में आसू कभी संत कृपा करेंगी तो भगवान का दर्शन होगा और यह चर्जा करी रही तक तक एक महात्मा उधर से दिखाई दिये आते हुए वैश्व महात्मा जोली कंदे से लड़की हाथ में पीतल का कमंडन लिए उर्द पुंड तिलक जटाजूच तो आ रहे तो कौन अपने को भगवान दिखाने आ रहे चलो आज महात्मा मिले हैं किसी दिर भगवान मिलें और महात्मा आए तो जमना किनारे अपनी योली रखे दी वस्त्र उतारे गंचाला पेटा जल भरा कमंडन में और शोचादी से निब्रत होने चले गए चंपा ने कहा कि महन महात्मा तो शोच के लिए गए हैं लेकिन ये जोली तो यहीं रखी है भगवान इसी के वीतर तो होंगी और कहीं महात्मा आ गए तो अरे अभी देर लगेगी उन्हें अब मैं उधर देखती रहूं जैसे दूर से आते दिखेंगे मैं तुरंत इसारा कर दूं ठीक है चंपा तो गई उधर देखने लगी चंचला ने जोली खोड़ी अब साधू की जोली में क्या मिले रामायन गीता तुल्सी माला गोपी चंदन सब भी खेंटिया भगवान में मिलें तब तक एक छोटा डिपा मिला और डिप्य का जो ढटकन खोला है जटे डवा में लाल जू रहे मंद मुस्त काई एक गुलावी रेशमी रुवाल उसमें लालवी बैठे लड्डू गोपाल ये मैठे ना निकाला एक बस्तर पिछा दिया है आउसी पर भगवान को बिठाया और भगवान से कहा कि प्रभो अब आप डिब्बे से बाहर आ गए हो अब हाथ पाउं सही खड़े हो जाए अब भगवान तो जैसे थे वैसे ही थे कहने लिए कि कोई बात नहीं हमसे पहली पहली वार मिले और नहीं बोल रहे तो कोई बात नहीं लेकिन हाथ पाँ खीक करके आराम से खड़े हो जाए अब भगवान नहों अवसर सुनने सान पाय देवी चंचलने जोरी सों जपट रगुराज कों निकारे हैं देख बाल रूप बिन मुलही विकाय ही लाए बार बार अवधेस के दुलारे हैं प्रवके कर पंकज प्रवके कर कमल पदपंकज बिलो की वक्र द्रवित राजे शोहय पचन उचारे हैं यह जिब्बा में ही दखता है भगवान को निकलने नहीं देखा इसलिए हाथ-पाउं टेड़े हो गए आँखों में हांसु भर आए कि भगवान देखो कितने मजबूरी में रहते इस जिब्बा में अब हाथ-पाउं कैसे तो मखन था मटकी में माखन दखाया हाथ-पाउ सीधा करने की चेश्टा करने लगी और भगवान ने जब इतना भाव देखा भाव वर्स है भगवान आम भक्त परादी माखन की मालिज करी जब होए भाव भिभोर तो हाथ-पाउं दो करदे सूधे अबद किशोर आधि मुडेयं कि ए भगवान के करकमल चरण बिल्कुल सीरे हो गया भगवान खड़े हो गए चंपन से चंचला ने का आजा जा भगवान मिल गए जम चला दोड़ी दोड़ी आई तो फूल तोर दिए भगवान के चरणों में चढ़ा दिये प्रवुमें आपका दर्शन कर सकी लेकर वह जल्दी जहूं महात्मा आते होंगे अया गई और चंचला वह आंसू बहा रही चंपा भी आसू बहा रही बहुत मिल गए जब तक गई तक तक दूर से महात्मा आते हुए दिखाई दिये सो चंपा ओली बहन चल्दी कर जल्दी कर बात बात है तो चंचला ने भगवान को जो टिप्पे में बिठाया तो पहले तो टेड़े-वेडे तो बन जाते था हो गए खड़े अब टिप्पे का ढखकन न लगे और सुलाएं तो टिप्पे में बने नहीं तो चंचला बोली प्रहुआब आप जैसे दिप्पे में पहले बैठे बैसी बैठिया भगवान भी मनी मन बोले कि हम भी बहुत दिनों में खड़े हुए हैं जल्दी बैठेंगे नहीं और इसी प तब तक महत्मा और महत्मा ने देखा हमारा सब सामान फैला पड़ा हो अब महत्मा को क्रोद तो बहुत आवे पर मौनी मौन रहते थे जब तक इसनान न कर ले अब मौनी आदमी का गुस्वा तो और ये देवियां भी खड़ी हो गए और साधुने जैसे इसनान किया तो महत्मा ने इसनान के बाद दन्वत किया और भगवान का हाथ लगा महत्मा का हाथ भगवान को लगा भगवान फिर टेड़े मेड़े हो गए चंचला रोते हुए अपनी सहेली चंपा से बोली कि देखा साधु का हाथ लगते ही भगवान फिर टेड़े हो गए ये महत्म अकेले में इनको डांट का तूटता होगा डांट कर रखता हुगा इस लिए भगवान दरते हैं यह को डर के वारे टिप्बे में बन गए साजू आशू का आते हुए जोले लेकर जा रहे थे और देवियां कह रही थी निबुरे तो है दयान है निबुरे तो है दयान है निबुरे तो है दयान है संत बनो घर घर में तोले जाने का पीर पनाई निबुरे तो है दयान है निबुरे तो है दयान है निबुरे तो है दयान है तो है दयान है तो है दयान है दयान है निबुरे तो है दयान है तो है दयान है तो है दयान है दयान है दोनों देवियां आसुबाते अपने अपने घर को गई और महत्मा जा रहे थे और सोचते जा रहे थे प्रवसों करिने हैं तजे निजगे हैं अबेस विराग में खूदे भये द्यान समान को कोमल कंट में रूधे भये तीरदो मठ मंदिर में ध्यान धरे द्रग मूदे भये अब मुए टेड़े राम ललाजू रहे अवला अनजान पे सूधे भये भगवान आप मेरे लिए टेड़े ही रहे पर अवलाओं के लिए आप सीधे हो गएं भगवान ने का संद दुखी मतो मेरा सुभाव है कि मैं सरल के लिए सीधे के लिए बहुत सीधा बन जाता हूं पर टेड़े के लिए टेड़ा ही रहता हूं उतनी सरलता तुम में नहीं है इसलिए तुम्हारे लिए इस रूप में हूँ और जिसमें इतनी सरलता होती है उसके लिए मैं इतना ही सीला बन जाता हूँ इसलिए भगवान से नाता जोड़ना हो तो भगवान सरल के साथ नाता जोड़ना हो